आज हम प्रदीश में बढ़ रही च्वेन स्नेचिंग की घटनाओं पर बात करेंगे जोतपुर की बात करें तो पुलिस कमिश्मरीट में च्वेन स्नेचिंग की वारदाते पिछले कुछ महीनों में करीबी एक दरजन से जादा वारदाते सामने आई है आला कि पुलिस ने भी मामले में कारवाई करते हुए शातिर च्वेन स्नेचर को खरफतार किया है इस च्वेन स्नेचर में करीब 15 से जादा वारदाते खबूर की है यही नहीं वहां चोरी लूट जैसी वारदात पिर लगता सामने आती हैं कुछ मामलों को छोड़ दे तो अधिकतर मामलों में पुलिस को कामयाबी हाथ नहीं लगती है तो लगातार ऐसी शिकायते देखनी को मिली हैं कुछ तस्वीरी में हम आपको दिखारें अलग लग घटनाओं कि यहां पर इस तरकी घटनाएं देखनी को मिली है और सबसे जो परिशान करने वाली बात है वो यह कि ऐसे मामलों में जादतर में पुलिस नाकामयाब भी साबित रही है चले दो इसी पर ज़्यादा जानकारिक साथ अलग अलग जगों से हमारे सही होगी ग्राउंड़़ से जोट रहे हैं ऊबर उनका रोख करेंगे और आपको बता दे हमाईर साथ यहारत से हमारे सा Menu नहीं हमारे साथ होगे हमारे साथ कोटा से मांश्रू मितल और भावानी हमारे साथ होंगे जोत्पूर से तो एक एक कर्षब का रुख करेंगे सबसे पहले शरत मैं आपके पास आना चाहूंगा जिस तरह से वारदाते हुए और हमने देखा है कि बीते कुछ दिनों में ऐसी मामलों के शिकायते बहुत सारी दर्ज हुए लेकिन काम्याबी का जो रेट है यानि इन तक पहुंचने में पुलिस को उतनी काम्याबी नहीं मिलिए कहीं न कहीं जनता परिशान है अब आलम यह हो गया कि लोग घरों से बाहर हैं से सुनी जगाओं को सुनसान रास्तों को जहां से महिलाए निकलती है वली मोर्निंग वोक के लिए जाये मंदिल जाये और उस जगह पर जाकर कि ये चेन स्नेचिंग की वारदात को अंजाम देते हैं पिसले अगर समय की बात करें जैपूर में काफी वारदाते सामने आ करती है इसके लावा जो जैपूर के थाने हैं सभी थानों के अंदर अलग से कोशिश की जाती है कि चेन स्नेचर्स को गिरफतार किया जा और इसके लिए लगातार अलग लग तरीके से अभियान भी जैपूर शहर के अंदर चलाये जाते हैं जैपूर पुलिस कमिशनरेट क और से एडिशनल DCP सुलेश चोधरी हमारे साथ में हैं सीस्टी टीम से हैं किस तरह से वो लोग कारवाई करते हैं इन चैनिस नर्चर्स को पकड़ने के लिए और कई बार कामिया भी नहीं भी मिल पाती सभी तरह के मामलों में उनको लेकर कि सारी चीजे जानने की कोशिश करत है जिसमें हमारी से इस्टी टीम की जो चैन सीनेचिंग और मोबैल पता लगाते हैं और इस पूरे प्रियाश में हम लोग अलगबग 20-20 चैन सीनेचर्स को अभी तक गिरबदार कर चुके हैं और बाकि हमारे प्रियाश जारी हैं लगातार उनके बारे में जानकर हम जुट सकते हैं सफलता मिली है बाकी चेन शीनेचर क्यों नहीं पकड़ में आ रहे क्या वो शेहर से बाहर चले जाते होंगे या फिर कहां किस तरह से छिप जाते होंगे की पकड़ से बाहर है एक्ट्नी है क्टेशे की लादि होते हैं तो नशे के लगए लाद से जूड़े विरधा नशे में इस तरह की वारदान करते हैं तरह के लोग सामने आ रहे हैं ये लोग वारदात करने के बाद में कई वार तो सहर चोड़ के चले जाते हैं जैसे टॉंक से कोई बंद आया उसने वारदात करके चला गया कोई करोली से आया कोई दोलपूर्च आया चैन स्रेंची की वारदात दो उसने चैन स्रेंची की वार आजी लगातार हम लोग इसमें कारवाई कर रहे हैं आगे में हमारा प्रियास जारी रहेगा कि हम इस तरह की वार्दाथ करें बचने के लिए किनकि वो बाहर जाती है उनको पता नहीं हो आचानक कोई जबटा मारता और अभी मैंने देखा राजा पार के अंदर कुछ दिनों पहले वारदा थोई गंभीर रूप से दो महिलाएं गायल हो गई थी और उसके दस दिन बाद में फिर से इस तरह के वारदा देखने को मिली उसमें भी महिलाएं गायल हो जाती है तो उनकी कोई नहीं होती बेवज़ है उनके उपर इस तरह से कहा जा सकता है कि हमला भी है सिर्फ चेन स्नेचिंग नहीं है कि उनको जो परादी होते हैं गायल तक कर जाते हैं और कमजोर जो महिलाएं दिखती है उनकी इस तरह के अटेक करने का प्रियास करते हैं या जो से थोड़ी मजबूत या यंग महिला होती है उनकी कम इस तरह का अटेक होता है लेकिन बुज़र्ग महिलाओं को भी सावचेत रहने की जोरत है थोड़ साचेत रह करके अपने गिर्द के लोगों को देख कर के अपने चले तो इसमें अपने सावधानी बच सकते हैं इसके लावा जो ये चेन स्नेंचिंग की वारदात कर रहे हैं क्या ये बार बार वही अपरादी हैं जो जेल जाते हैं छोट कर वापस आ जाते हैं फिर से वारदात करने लगते हैं य कोई भी लड़का जो बीस-बाइस साल का लड़का है या इस एज ग्रूप में जो यूथ भूम रहे हैं जिनकों की बुरी आदतें लगी हैं नसे कि लट लगी है किसी और तरह की आदत उसमें लगी है उसको पूरा करने के लिए वह सबसे इजी टार्गेट है कि रस्ते चलत दस-दस-पंदरा-पंदरा-बीस-विस मुकद में चैन सिनेचिंग के हैं ये लोग वापस जेल से छूट कर आ जाते हैं फिर से वारदाते करते हैं क्या सजा कड़ी होनी चाहिए ऐसे लोगों के खिलाफ क्योंकि चैन सिनेचिंग एक मामूली गटना नहीं का जा सकती एक म साथ में उसके मांसिक इस्तिती पर गंभीर परभाव पड़ता है ये बिल्कुल वाजिब बात और यहीं वह जाए कि चिंता जो है वो बढ़ने लगी है एक बार जोस्पूर भी चलते हैं वहानी के पास नसे जानने के कोशश करते हैं वहानी जैसा अब सुन रहे थे कि प्रयास ऐसे चीज़ों को रोकने के लिए वहां देखने को मेरा है देखिए अगर जोदपूर कमिशेयर की बात करें तो कमो वेस पूरे राजस्तान में जिसतरे के हालात है वेसे ही जोदपूर में हैं और अगर आपरादिक गटनाओं की बात करें तो जो चोरी की बारदाते हैं चाए नकबजनी की बारदाते हैं या फिर चैन्सनेचिंग की बात दाते हैं या फिर लूट की बारदाते हैं इस तरह की बारदातों में लगातार इजपा हुआ हलांकि पूलिस लगातार दावे कर पुलिस की कारीपड़नाली है उन समाम दावों पर जो है सवाल खड़े करती है आखिरकार जब इतना पुलिस का बंदोबस तरहता है इसके बावजूद जिस तरह की गटनाई अगर पिछले तीन-चार मैनों के आंकड़े देखें तो करीब आदा दर्जन से अधिक वार्दा वार्दाते हुए है जब महलायmpra बजार जाती है तो इस दोरान इस तरेकी गटनाओं को बाइक सवार होकरा तो पर इतना अगर पिलिस के कारवाई की बात करें तो अभि तक जो अधिकांस वार्दाते हुई है हालां कि पुलीस ने इस मामले में कारवाई की थी और एक सेनेचर को इरफ़तार भी किया था उससे करीब 15 से अधिक वारदाते भी गबूल की थी लेकिन कुल मिला करके कह सकते हैं कि अधिक थर ऐसी वारदातों को पुलीस कोलने में भी नाकाम रही है कह सकते हैं आसपल रही है ऐसे में जो लोग है वो जब घर से बार निकलते हैं खास तोर से जो महिलाएं हैं जो लड़कियां है वो निकलती है तो कहीं ने कहीं उनके मन में एक डर जरूर रहता है और पुलिस के परती जो भरोसा और विश्वास जो लोगों में होना चाहिए रहता है मेरे साथ मैं मेएंदर जी मेखवाले आप से जाना चाहूंगा कि सतरे की गटनाएं होती है और लगातार जिस तरे से शेर में इस तरे की गटनाएं सामने आती रहिए कई बार विपक्स ने भी इस मुद्द्ध को उठाया था लोगों ने भी आवाज उठाई ती लेकिन लगातार इस तरह की वर्दाते बढ़ रही क्या कारण मानते हैं आप इसकी में तो हमारी पार्टी पिछले कई समय से यहां इस्तानिय प्रसासन को इस समन्द में ग्यापन दे चुकी है और कई बार तो हमने कह रखा और दूरबागी है यहां के मतब जायजन में इस प सबाव है और यहां की अपनायत रही है कि महिलाएं बिल्कुल निसंकोच से अपना विचरन करती हैं गूमती है मार्केट में जाती है लेकिन जैसा कि अभी सुनने में है आपकी डिवेट चल रही थी कि महिलाएं सावचेत रहे हैं क्यों रहे हैं महिलाएं सावचेत प्रसा हैं और लोगों में बहुत डर का मौल है और यहां के मुख्यमंद्री यहां नियमिद रूप से आते रहते हैं और आज भी आप देखिए कल कल कहीं देखो आप कल पुलिस के एक अधिकारी को बोर्नेट से उड़ा दिया किसको पकड़ा आपने आखिर डर तो इस जिवत बावनी इनके बातों से यह लगता है कि कहीं ना कहीं नाराज़की इस बात से लेकर कि घटनाय जो हो रही है वो तो ठीक है वो अपनी जगह पर हैं लेकिन उस पर अगर कारवाई अच्छी तरी कि अभी पाया जा सकता है इस परिशानी से निचाट जो है मिल सकती है और चीजे पुरानी हो जाती है जिनके साथ ऐसी घट्नाए होती वो थाने के चक्कर लगाते रहते हैं लेकिन उनको बहुत जल्दी अपरादियों दूप पुलिस पहूंच नहीं पाते तो कहीं नहीं राजियों के धर पकड़ नहीं हो पारी। जिसके हाथ जिसके पास जोलरी चाहन के अंदर सहने जाते हैं तो कितना आपने आपको सुरक्षित महसूस कर पाते हैं सीदे तो जब हम बाजार में जाते हैं Dannis देखे पहली बात तो यह होती है कि महिला जो होती है एक परिवार की बेसिक इकाई होती है और आज का जो माहौल है उसमें सुरक्षा सबसे जादा इंपोर्टेंट है चाहे वो बच्चों की हो चाहे एक परिवार की हो चाहे वो एक महिला की हो और चेंड स्नेचिंग एक ऐसा गिनोना अपराद है जिसके अंदर सिर्फ एक महिला ही एफेक्टेड नहीं होती आज पास का जितना सोसाइटी का इन्वोर्मेंट है वो भी एफेक्टेड होता है इसके लिए मैं सरकार से सिधे सिधे यह पिल करना चाहूंगी कि महिलाओं की सुरक्षा अगर उनके हाथ की ब अपनाने का तरीका है उनको लगता है कि फास्ट ग्रोथ हो जाए क्विक मनी हम अपना ले तो वो इस तरीके के कारण अपनाते हैं सबसे बेले तो मैं महिलाओं के लिए मेरे एक संदेश है कि भले आपके पास आप उपर से लेके नीचे तक सोने में लदी रहती हैं लेकिन जब भी आप मार्केट में निकले न तो शोपीस की तरह एक फेशन शो की तरह ना चले अपने आपको भी कवर करके चले क्योंकि हर जगे प्लीस हर जगे अपन को सुरक्षा नहीं मिल सकती अपनी सुरक्षा खुद को करने पड़ती है तो शोबाजी की जगे आप अपने घर में अपने परिवार को शादी ब्याओं में दिखाओ जिसको जो दिखाना है बहार जह हम मार्केट में निकले न तो यह सोच के च डी मारात करें पर पहले से बहोच किया जाता है इनकी पूरी प्लाणिंग रहती है कि यह महिला नीकल रही है इसके पास यह सब्सक्राइब नकली रखा हो फिर भी सामने वाले की चैन स्नेचिंग की यह सोच रहती कि कुछ ना कुछ दो प्लान करके पूरी वार्दात को अं युदि के लोगता है कि आप방 कर 상황 सोमद आपके निना माद आपके प्रतिक्राइब हाँ है इनने बीते साल की बात करें हम तो पूरे प्रदेश के विभीन जीलों में 300 मामले दर्ज हुए जिसमें कुल 27 प्रतिशत मामलों में ही कारवाई हो पाई बाकी मामलों में नर्तों कोई बरामतगी हो पाई माल की नहीं कोई आरूपी पकड़े गए तो इस प्रकार पुलिस को भी थोड़ा इसमें सक्रिय होकर अपनी पैट्रोलिंग बढ़ानी चाहिए जब इस तरह की घटना होती है तो निश्यत तो पर पुलिस पर सवाल खड़ा होता है तो क्या ऐसी रणनीतियों जिसके जरिए ऐसी जो मामले हैं ऐसी जो घटना इन परूप लगता है जी जरूर इसी रणनीती बननी चाहिए पर अभी तक हम लोग इसमें बिल्कुल हम अपने आपको इस तरीके काम फील करते कि अभी तक इसी कोई रणनीती बनी नहीं है आप देखिए पिछले जो भी अपराद हुए हैं आप देखिए दुशकर्म के कैसे जो महिला ना तो वहां पे रख्षी ते तो हम तो कॉंग्रेस के कारिकाल में अपने आपको इतना आज सहनी और बेबस मैसूस करते कि कब ये नियाय प्रणाली इनकी सुद्रेगी आपने कहा कि महलाओ को इस सरकार से नाराजगी भी है क्योंकि इस तरह कि जब घटनाय बढ़ने लगती हैं तो कही ना पतर केसेज में और आधे मामलों में आप राधी भी घटना को अंजाम देकर फरार हो जाते हैं उनकी तलाश होती रह जाती है लेकिन सबसे बड़ी बात कि चेर स्नेचिंग के साथ हमने दिखा है बीते कुस समय में बैंकों से पैसे निकार कर लोग आ रहे हैं तो बैंक ची किया जाए तो इससे पार पाया जा सकता है जिसमें से 27 परतिशती खुलासे हो पाये या गिरफ्तारियां हो पाये लेकिन जैपुर के अगर बात की जाए तो 50 परतिशत तक ये चीज़े पहुंच जाती है और उससे भी ज़्यादा अगर साल के एंथ होते देखेंगे तो उससे भी ज़्यादा इस्तिते में ये मामले पहुंच जाएंगे आकड़े पहुंच जाएंगे तो अगर सभी शहरों में कुछ इस तरह से विंग बना करके अलग से कारवाई करें क्योंकि सिर्फ फुलिस थानों के दम पर नहीं का जा सकता कि इन स्नेचर्स को पकड़ा जा सकता है क्योंकि ये एक अलग रणनीति के सा यहां पर काम करते हैं अलग अलग जगव से आकर एक शहर में रहते हैं और ये एक संगठित गिरो नहीं है ये किसी भी तरह के कोई भी युवा हो सकते हैं जो कि दली यहां पर बढ़ाही करने के लिए आया हो यहां पर आकर कि उसको पैसे की जरूरत है नशे की लग्ध है वो चेन स्नेचिंग करने लग जया कि एक बड़ा आसान सा अपराद है अपनी बाई के लिए जो है इसको बैतर तरीके से टैकल करने के जरूरत है और जो लोग इसमें पकड़े जाते हैं कोशिश यह होनी चाहिए कि इस तरह के प्राफदान हो कि उसके बाद जब वहां से निकले तो दोबारा ऐसे मामलों को अंजाम ना दे बहुत बड़ शुक्रिया आप तमाम सही